तो दोस्तों, कहानी सन 1815 फ्रांस की एक जेल से शुरू होती है, जब जीन नाम के एक आदमी को ब्रेड चुराने के एक मामूली से जुर्म के लिए 19 साल की सजा हुई थी। जेवर्ट नाम का जेलर खास तौर पर उससे दुश्मनी निकालता था। आज जीन परौल पर रिहा हुआ है, लेकिन परौल में जो डिटेल्स दी गई हैं, उस वजह से जीन को काम और घर ढूँढने में परेशानी आ रही थी। एक रात बिशप ने उसे बाड़ी में देखा। बिशप दिल का अच्छा इंसान था। उसने जीन की अच्छे से खातिरदारी की। उसे चांदी के बर्तन में खाना परोसा गया। जीन की नज़र उन चांदी के बर्तनों पर थी, इसीलिए उसने रात के अंधेरे में उन बर्तनों को चुराने की कोशिश की और वहाँ से भाग गया, लेकिन गार्ड्स ने उसे पकड़ लिया। बिशप को जीन पर तरस आ जाता है, इसीलिए उसने गार्ड से कहा कि ये बर्तन खुद उसने जीन को दिए हैं, एक बेहतर ज़िंदगी की शुरुआत करने के लिए। ये सुन गार्ड्स ने जीन को छोड़ दिया। जीन ने अपनी परौल तोड़ दी एक नई ज़िंदगी की तलाश में। आठ साल बाद हमें एक फैक्ट्री का सीन दिखाया जाता है, जहाँ एक लेबर जिसका नाम फेंटाइन था, उस पर फोरमैन की गंदी नज़र थी। इस वजह से फैक्ट्री में काम करने वाली सभी औरतें उसे जलती थी। उन औरतों को पता चला कि फैंटाइन की एक नाजायज बेटी है, जिसका नाम कोसेट है, और वो अपने लालची अंकल थैंडियर्स के साथ रहती है और फैंटाइन उन्हें पैसे भेजा करती थी। औरतें फैंटाइन से लड़ने लगी और फिर हम वहाँ जीन को देखते हैं, जो अब इस फैक्ट्री का मालिक और उस शहर का मेयर था। वो उन औरतों को शांत करने की कोशिश करता है, लेकिन तभी उसकी नज़र उस जेलर पर गई, जो ट्रांसफ़र होकर इसी शहर में आ गया था, जिसे देख जीन घबरा गया। जीन फोरमैन से उन औरतों का मामला सुलझाने को कहकर उससे मिलने चला गया। औरतों ने फैंटाइन के खिलाफ फोरमैन को भड़काना शुरू कर दिया कि अगर फैंटाइन जैसी चरित्रहीन औरत उनके बीच रहेगी तो उन पर गलत असर पड़ेगा। फोरमैन फैंटाइन के साथ गंदी गंदी बातें करता है। इस वजह से फैंटाइन ने उसे थप्पड़ मार दिया और इस तरह फैंटाइन को अपनी नौकरी से हाथ धोना पड़ जाता है। उधर जेलर को जीन पर शक है कि उसने जीन को पहले भी कहीं देखा है। तभी उन्हें बाहर से लोगों की चिल्लाने की आवाज़ आती है और बाहर जाकर उन्होंने देखा कि एक गाड़ी के नीचे एक मजदूर दबा हुआ है। जीन जिस तरह से उस गाड़ी को उठाकर उस मजदूर की जान बचाने की कोशिश करता है, ये देख जेलर का शक और गहरा हो गया कि ये वही जीन है जो कई साल पहले अपनी परौल तोड़ के भाग गया था। उधर हम फैंटाइन को सड़कों पर देखते हैं, उसकी हालत काफ़ी खराब थी। वो वैश्याओं की गली में आती है, जहाँ उसे एक बूढ़ी औरत मिली और उसके खूबसूरत बालों के बदले वो उसे पैसे देने का वादा करती है।
फैंटाइन को अपनी बेटी कॉसेट को पैसे बेचने थे, इसीलिए वो अपने बाल उस बूढ़ी औरत को बेच देती है। अपने बाल गंवाने के बाद फिर से एक आदमी ने जबरदस्ती उसके दांत भी ले लिए। अब फैंटाइन के पास बस उसका जिस्म बचा था, जिसे बेचकर वो वैश्या बन गई। तभी एक क्लाइंट फैंटाइन के साथ बदतमीजी करता है, जिस वजह से फैंटाइन ने उसके चेहरे को नाखूनों से नोच डाला। जेलर उसे अरेस्ट करने आ गया। तभी वहां जीन आ जाता है, जो फैंटाइन को पहचान गया था। उसने सुन लिया था कि फैंटाइन की एक बेटी है और अगर फैंटाइन जेल चली गई तो उसकी बेटी बेसहारा हो जाएगी। वो जेलर से फैंटाइन को छोड़ने को कहता है। फैंटाइन जीन से कहती है कि ये सब उसी की वजह से हुआ है, क्योंकि उसी के फोरमैन ने उसे काम से निकाला था, जिस वजह से उसके साथ ये सब कुछ हुआ। ये कहकर उसने जीन पर थूक दिया। जीन के अंदर ये गिल्ट है कि ये सब उसी की वजह से हो रहा है। वो फैंटाइन को उठाकर हॉस्पिटल ले गया, क्योंकि उसकी हालत काफी खराब थी। और फिर उसने कोर्ट के आगे अपनी असली पहचान बताई कि वो एक कैदी है जिसने परोल तोड़ी थी। लेकिन कोर्ट को लगा कि जीन मजाक कर रहा है, वो तो शहर का मेयर है, वो कैदी कैसे हो सकता है। जीन हॉस्पिटल आया और फैंटाइन से वादा किया कि वो उसकी बेटी कोसेट का ध्यान रखेगा, जिसके बाद फैंटाइन मर जाती है। जेलर जीन को अरेस्ट करने आया क्योंकि उसे जीन की सच्चाई पता चल गई थी, लेकिन जीन बचकर वहां से भाग जाता है। जिसके बाद हमें फैंटाइन की बेटी कोसेट को दिखाया गया, जिसे उसके अंकल आंटी ने नौकरानी बनाकर रखा हुआ था। जीन उनके पास आता है और पैसों के बदले उसने कॉसेट को उनके अंकल आंटी से खरीद लिया। वैसे भी उसके अंकल आंटी को कॉसेट से कोई भी लगाव नहीं था और जीन ने फैंटाइन से उसकी बेटी का ध्यान रखने का वादा किया था। फिर हमें 9 साल बाद 1832 के पेरिस में लाया जाता है, जहां गरीबों के मसीहा सरकारी अधिकारी जनरल लैमार्क की मृत्यु हो गई है और क्रांतिकारी समूह फ्रेंड्स ऑफ एबीसी राजशाही के खिलाफ आंदोलन कर रहे हैं, जिनके एक सदस्य का नाम था मारियस। वहीं हम जीन को भी देखते हैं और कॉसेट भी बड़ी हो चुकी है। मॉरियस को कॉसेट से पहली नजर का प्यार हो जाता है और वो थेनार्डियर्स यानी जो कॉसेट के अंकल आंटी थे और अब वो भी पेरिस आ गए हैं, उनकी बेटी एपोनीन से उसे ढूंढने के लिए कहता है। एपोनीन मॉरियस की दोस्त भी है। मॉरियस और कॉसेट मिलते हैं और अपने प्यार का इजहार करते हैं। थेनार्डियर जीन के घर को लूटने का प्लान बनाता है, लेकिन एपोनीन उसे रोक देती है। एपोनीन जो खुद मॉरियस से प्यार करती है, मॉरियस को कॉसेट के साथ देख उसका दिल टूट गया। जेलर के डर से जीन कॉसेट के साथ इंग्लैंड भागने का सोचता है। कॉसेट मॉरिस के पास रहना चाहती है, लेकिन जीन ऐसा नहीं चाहता। ले मार्क के अंतिम संस्कार जुलूस के दौरान विद्रोह शुरू हो गया और पूरे पेरिस में बैरिकेड्स बना दिए गए।
जेलर को उस आंदोलन को रोकने का जिम्मा सौंपा गया था। वो उसी आंदोलन का हिस्सा होने का नाटक करता है, लेकिन एक बच्चा उसे पहचान गया। जेलर कहता है कि वो अब नहीं बचेंगे, जिसके बाद सभी ने उस जेलर को काबू में कर लिया, लेकिन तब तक उन्हें सैनिकों ने चारों तरफ से घेर लिया था। मॉरियस जब एक विस्फोटक लेकर उन सैनिकों के सामने गया, एपोनिन मॉरियस को बचाने के लिए अपने सीने में गोली खा लेती है। मरने से पहले वो मॉरियस को कॉसेट का एक लेटर देती है जो उसने छिपा दिया था, जिसके बाद मॉरियस कॉसेट के लिए एक लेटर भिजवाता है। उस लेटर को पढ़ने के बाद जीन को एहसास हुआ कि अगर आज उस विद्रोह के दौरान मॉरियस मर गया तो कॉसेट सह नहीं पाएगी, इसलिए जीन ने इंग्लैंड जाना कैंसिल कर दिया और मॉरिस के साथ उस विद्रोह में शामिल हो गया। वो देखता है कि जेलर को उन्होंने बंदी बनाया हुआ था। वो जेलर को फांसी देने की बात करता है, लेकिन उसने जेलर को मारने के बजाय सबसे छिपकर उसे आजाद कर दिया। उसने हवा में गोली भी चलाई ताकि सबको ये लगे कि जीन ने जेलर को मार डाला। सुबह होने तक सैनिक बैरिकेड पर धावा बोलकर सभी क्रांतिकारियों को मार डालते हैं। मारियस को भी गोली लगी थी। जीन उसे लेकर छिप जाता है और फिर वो शिविर में भाग जाते हैं। जेलर उन लोगों की लाश देखने आया और जब उसने उस बच्चे की लाश देखी वो दुख से भर गया और उसे सम्मान में अपना बैच दिया। और फिर उसकी नजर उस शिविर के खुले हुए ढक्कन पर पड़ी और वो समझ गया कि यहाँ से कोई भागा है। शिविर के अंदर थेनेडियर्स ने बेहोश मारियस की अंगूठी चोरी कर ली और जब जीन को होश आया वो थेनेडियर्स से बाहर जाने का रास्ता पूछता है। थेनेडियर्स उसे रास्ता बताता है और जब जीन उस शिविर से बाहर आने का रास्ता ढूंढ रहा था वो सामने जेलर को खड़ा पाता है जो उनका बाहर आने का इंतजार कर रहा था। जीन बताता है कि मारियस मरने वाला है और उसे डॉक्टर की जरूरत है। ये देखकर कि मारियस मौत के करीब है, जेलर उन्हें जाने देता है। लेकिन अब जेलर खुद के अतीत से दुखी है कि वो कैसे दूसरों को परेशान करने वाला एक राक्षस था। जीन जिसे उसने इतना टॉर्चर किया, उस इंसान ने उसकी जान बख्शी। उसका मानना है कि या तो वो या फिर जीन जिंदा रह सकता है, इसीलिए उसने झील में कूद कर सुसाइड कर लिया। उधर कई दिनों बाद मारियस को होश आया। मारियस और कॉसेट फिर से एक हो गए, लेकिन जीन को चिंता है कि उसका अतीत उनकी खुशियों को खतरे में डाल सकता है, इसीलिए वो उन्हें अकेला छोड़ने की सोचता है। वो मारियस को अपना अतीत बताता है और मारियस उसके अतीत के बारे में जानने के बाद कॉसेट को कुछ भी ना बताने का वादा करता है। जीन वहां से चला गया। मारियस और कॉसेट की शादी में थेनेडियर्स भी छिपकर शामिल हो गया और उसने मारियस को ब्लैकमेल करके 500 फ्रैंक्स मांगे, वरना वो सबको मॉरियस का क्रांतिकारी होने का सच बता देगा। मारियस को उससे पता चला कि जिस दिन उसे गोली लगी थी उस दिन जीन ही था जिसने उसकी जान बचाई थी, इसलिए मारियस ने थेनेडियर को ये बताने के लिए मजबूर किया कि जीन इस वक्त कहाँ है।
और उसे पता चला कि जीन इस वक्त कॉन्वेंट में है, जिसके बाद हम एक बीमार जीन को देखते हैं जिसे फैंटाइन की आत्मा उसके बेटे का ख्याल रखने के लिए शुक्रिया कहती है। मारियस और कॉसेट भी जीन को ढूंढते हुए वहां तक आ गए। जीन कॉसेट को एक लेटर देता है, ये कहते हुए कि जब वो मर जाए तब कॉसेट ये लेटर पढ़े। जाहिर है कि इस लेटर में उसने अपने अतीत के बारे में लिखा होगा। जिसके बाद जीन बिशप के पास आता है क्योंकि उसने इच्छा मृत्यु की मांग की थी। और लास्ट में हम उसे उन शहीद हुए क्रांतिकारियों के बीच देखते हैं, जिसका मतलब ये था कि जीन मर चुका है। और इसी के साथ यहीं पर इस मूवी का हो जाता है दी एंड। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।